एक लड़की बहुत ट्रबल क्रेट करती है तो उसके स्टेफ फादर उसे बहुत ही डेंजरस से कैम में भेज देती है जहाँ पर बहुत सारी इल्लीकल चीज़ चलती है उसी लड़की का बॉइफरेंड उस लड़की को ढूनते हुए उसी कैम पर बहुत चाहता है अब आगे क्या होगा या आज के हमारी मूवी बूट कैम जो 2008 की एक थ्रिलर हॉलिवड मूवी है इसमें हमें पता चलेगा स्टार्ट करने समयल में आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आप कोई वड़की अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बीना किसी देरी के एक्स्पेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें एक लड़के को देखते है जिसका नाम है बेन वो एक शॉप में काम करता था उसके शॉप में एक लड़की आई जो गयती है तुमने मुझे एक बहुत इखड़िया चीज सेल की थी मुझे तुमसे अकेले में बात करनी है यह लड़की और कोई नहीं तुसकी गर्फरेंट सोफी ही थी उसे लेकर गई और यह दोनों मेक आउट करते है एक पार्टी होने वाली थी यहाँ पर सोफी ने उसे इन्वाइट किया सोफी के गरबर उसके पार्णस ने बहुत सारे लोगों को इन्वाइट किया हुआ था एक्च्वल में उसके फादर की दो साल पहले डेट हुई थी उसकी मदर ने किसी और से शादी कर लिया सोफी का अपने स्टेफ फादर अच्छे नहीं लगते तो उससे जलील करने के लिए उनके फ्रेंज के सामने उसने एक वीड की सिगरेट उसे दिखाई कहती है क्या आप की है इसे स्टेफ फादर को बहुत जादा गुस्सा आ जाता है सोफी बेन सही थी कि मुझसे शादी कर लो इसके बाद मुझे मेरी मदर के पास नहीं रहना पड़ेगा बेन कहता है हमें इस रिजन की वज़ेश शादी नहीं करने चाहिए हमें एक दुसरे से प्यार करते है यह रिजन होना चाहिए यह दोनों इंटिमेट होने वाले थे तभी वहाँ पर कुछ अजीव से लोग पहुझ गए वो जबर्दे से सोफी को वहाँ से लेकर जाते है बेन सोफी के पैरंस से बुछता है कि यह सब क्या हुआ तो पैरंस ने कहा कि सोफी को इस सब की जरुवत थी उसे अब वो एक कैम में भेजने वाले है बेन कहता है कि आप उसके साथ इसा कर कैसे सकते हो जिस कैम में सोफी को भेजा गया है यह कोई भी नॉर्मल कैम नहीं जो बच्चे ट्रबल क्रेट करते हैं उन्हीं इस कैम में भेज दिया जाता है जहावर बहुत स्टिक डिसिप्लिन की वज़े से उन्हें सुधारने की कोशिश की जाती है अब इसके लिए उन्हें बहुत बड़ी-बड़ी सजा भी दी जा सकती है अगली सुबा जब सोफी को होश आया तो फीजी के एक आइलन पर थी उसके साथ कुछ और भी लड़के थे जिननें भी स्कैम में भेजा गया था इन सब को जबरदस्तिक बीच के पास ले जा जाता है सबका आइडेंटिफिकेशन हुआ और उनके पेर में एक डिवाइस लगा दिया गया इस डिवाइस में ट्रैकर था जिससे कोई भी बचकर भाग ना सके यहाँ सेक्यूरिटी का हेड लोगन था लोगन सबसे कहता है कोई भी यहाँ से बचकर जा नहीं सकता क्योंकि आस पास पुरा पानी है तेरे कर कभी भी किनारे तक तुम नहीं पोच सकते इन सब को फिर एक सिमेंट के स्क्वेर से बान दिया गया लोगन कहता है कि हम सब को स्ट्रॉंग बनाने वाले है जितने जल्दी तुम सीख जा उतना ही तुमारे लिए अच्छा होगा राप में किनारे पर पानी आने लग गया यह सब लोग डूबने लग गये थे पूरी रात खुद को बचाने के लिए तड़बते रहते हैं अगली सोबा इस कैम का ओनर नॉर्मन इनके पास है वोने वेलकम करता है सोफी कहे थी कि यह किस तरीके का वेलकम है रात बर हमें तड़बना पड़ा था नॉर्मन ने का कि जिस तरीके से तुमें फील हुआ तुम यही चीज अपने पैरेंस को इतने सालों तक फील कराते आ रहे हो वो भी तुमारी वज़े से स्टक थे इस कैम में तुमें सही तरीके से बिहेव कैसे करना है यह सारी चीज़े सिखाई जाएगी दूसरे लड़के नॉर्मन को गालिया देने लग गये थे एक को इन्होंने बहुत जाद मारा इन सब को एक लड़की से इंट्रोडूस करवाया गया जिसका नाम था एलन एलन यहाँ पर पिछले दो साल से थी और अब इस आइलन से हो जाने वाली थी क्योंकि अब वो सुधर चुकी थी एलन सब को यहाँ पर सारी चीज़ों को लेकर गाइड करती है बाकी कैम के सारे स्टोडन ने ब्लैक शट पहने हुए थे वो कहती है यह तुम्हारी स्टेट आफ माइंड रिप्रेजेंट करता है जैसे जैसे तुम में सुधर आएगा उसी तरीके से टीशर का कलर हम चेंज करेंगे पहले यलो होगा उसके बाद वाइड और इसके बाद वो घर जा सकते है सोफी जिस कैम में थी वहाँ पर उसके एक फ्रेंड बनी जिसका नाम था ट्रीना ये दोनों डिसकस कर रहे थें कि एलन जब यहाँ पर आई तो उसकी कंडिशन क्या थी एलन ने कहा कि मैं बहुत ही जादा फैट थी अब यहाँ पर रहने के बाद वो शेप में आ चुकी है और उसका कोई भी मजाग नहीं उड़ाएगा वो फैट थी तो इस वज़े से टेंशन में खुद को हर्ट करती थी अब उसका माइंड सेट बहुत ही स्ट्रॉंग हो चुका है गर बर बेन ने सोफी के मदर से बात करने की बहुत कोशिश किये वो बार बार उसे कॉल करता था एक दिन फिर सोफी की मदर बेन से मिलने की लाई बेन ने उसे समझाने की कोशिश कि कि सोफी ऐसा कुछ भी डिजर्व नहीं करती बेन बुछता है कि वो क्याम कहा है सोफी की मदर ने उसे बता दिया बेन ने कहा कि तुम्हें उसे प्रोटेक करना चाहिए सोफी की मदर को बुरा लगा और वहाँ से चली जाती है बेन ने उस कैम के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन निकल वाई उगर में अजीब तरीके से बिहेव करने लग गया उसने एक ड्रग डिलर से ड्रग्स पाई किया खुद को इंजेक करने लग गया था इससे के पैरलल में सोफी को यहाँ अज्जेस होने में बहुत ही टाइम लगता है इन दोनों को एक दूसरे की बहुत याद आ रही थी एक दिन कैम में सोफी ने देखा कि इस कैम में एक होल भी बना हुआ है जो लड़के कुछ बात मानते नहीं उन्हें इस होल में डाल दिया जाता है यह बहुत ही डेंजरस परिश्मेंट थी एक दिन सब लोग को एक जगा पर बुलाया गया ट्रिना को सब के बीच में खड़ा किया जाता है नॉर्मन गहता है ट्रिना को यहाँ आयो वे 3 weeks हो चुके है अब ट्रिना ने जो भी किया था उसके बारे में उसे confess करना था ट्रिना को सब के सामने बताना गलत लग रहा था तो नॉर्मन ने कुछ बच्चों को चूज किया ये सारे मिलकर ट्रिना को पुश करने लग गए, मारने लग गए Finally ट्रिना confess कर देती है वो गहती कि मेरे parents बहुत ही religious है मेरा किसी लड़के के साथ होना ये उन्हें अच्छा नहीं लगता तो उनसे बदला लेने के लिए एक रात में बहुत सारे लड़कों के साथ इंटिमेट हुई थी इसी वज़े से उसे स्कैम में डाल दिया गया उसने जो भी किया उसे गलत लगता है और इसके लिए उस शर्मी नवी थी सब लोग आकर फिर उसे गले लगाते हैं रहते हैं हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे इसके बात हम देखते हैं कि सब लोग को बहुत ही स्टिक टेनिंग दी जाती है फिजीकली मेंटली स्ट्रॉंग होने के लिए सारी जीज़े सिखा ही जा रही थी पैरललल में बेन ने ड्रग डिलर से बहुत सारे ड्रग लिये थे इस वज़े से ओर ड्रग डिलर डारिकली उसके घर पर पहुचाता है बेन को मार कर वहाँ से चला किया यह सारी चीज़े बेन के पैरेंस ने देखी उन्हें सब कुछ पता चल गया था उगसे में बेन को भी उसी कैम में भेजने का डिसाइड करते है कैम में एक रात सब लोग बहुत ही खुश थे सोफी ने पूचा कि ऐसा क्या हुआ तरीना उसे बता थी कि आज चिकन है पर इचिकन बाकी सारे लोग खा जाएंगे उन्हें लास्ट लिये मिलेगा ही नहीं तरीना को चिकन बहुत पसंद था तो एक पीस लेकर वो छुप कर खा रही थी ये सारी चीज लोगन देख लेता है वो गहता है क्या तुमें लगता है कि तुम सबसे स्पेशल हो ये पीस तुम रिजर्व करती हो अगर मैंने इस बात को रिपोर्ट कर दिया तो तुम कभी भी इस कैम से नहीं निकलोगी मैं तो अभी तुमें यलो शट दिलवाने के लिए रिकमेंट करने वाला था तुरीना कहती कि प्लीज ऐसा मत करना लोगन ने कहा कि हम दोनों का एक दूसरे की हेल्प करनी पड़ेगी वो जबर्दस्ती उसके साथ इंटिमेट हो जाता है तुरीना भी यहाँ से जल्दी से निकलने के लिए उसे कुछ भी बोलती नहीं रात में बहुत बड़ा तुफाना है इसमें सब के टेंट टूट चुके थे इसे फिर से बनवाने के लिए सब लोगो काम दिया जाता है ट्रीना को सब का लीडर बना दिया गया था काम करते करते सोफी बहुत ही ज़्यादा ठक गई कहती कि प्लीज मुझे आराम करने दो ट्रीना ने कहा कि अगर तुमने काम नहीं किया तो हम सब को सजाओगी सोफे मान थी नहीं तो ट्रीना ने सब को ओडर दिया कि वो सोफी को बहुत मारे और सब लोग वेसाई करते है यह सारी चीज़े कैमेरे में नॉर्मन देख रहा था वो अपनी कलिक मेरियन से कहता है कि जब भी हम इन लोगों कुछ बुरा करने का चांस दे तो हमेशा वही करते है कोई भी अपना दिमाग नहीं लगाते इसी वज़े से सारी यहाँ पर फसे हुए है नेक्सिन में हम देखते है कि बेन भी अब कैम में आ शुका है उससे सोफी को देखता है जिसके हालत बहुत ही खराब थी उसे बहुत ज़ादा बुरा लगा एक दिन सोफी को नॉर्मन ने उसके पास बुला है उसे दूर भी स्क्रीड ओफर करता है सोफी कहती है यह तुम्हारी ट्रिक क्या है मुझे कुछ अच्छा देखकर मेरी थेरेपी करो मैं इस तरीके से तुम्हारे स्कैम में आने नहीं वाली बाकि सब लोग को लगता होगा तुम बहुत ही लाइफ चेंज करते हो पर मुझे ऐसा नहीं लगता नॉर्मन फिर भी उससे क्वेशन बुचता है उसने का यह तुम्हारे मदर फादर ने तुम्हें यह भीजा क्यों सोफी कहती कि मेरे स्टेफ फादर ने मुझे यह भीजा मेरी मदर कभी भी ऐसी बात नहीं करती सोफी को गुसा आ गया और वो यहां से चली जाती है रात में बेन सोफी की पास आकर बैठता है सोफी को उसे देखकर बहुत अच्छा लगा पर एक दुसरी को जान दे हैं यह किसी को भी पता नहीं चलने दे सकते थे एक सिक्रेट जगा इन्होंने डिसाइड की और वहाँ पर जाकर मिल गए बेन ने सोफी को कहा क्यों किस तरीके से यहाँ पर पहुच आ है वो गहता है कि अब हम दोनों यहाँ से निकल जाएंगे उसमें बचाने के लिए आया हूँ सब सोकर सोफी के आखों में आसो आके थे अगली दिन बेन की भी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है उसमें से एक लड़का था जिससे स्विमिंग आती नहीं थी पर फिर भी जबरदस्ती उससे करवाए जाती है वो आज अल्मोस डूमने वारा था नेकसिन में नहीं थे कि लोगन और ट्रिना की बीच में डील हुई थी इस वज़े से ट्रिना को येलो टीशर्ट मिल जाता है अब सोफी को भी यहां आयो हूए चार वीक सोच चुके थे तो सब के सामने कनफेस करने के लिए उसे बुला जाता है वो कनफेस कर नहीं थी तब इस सब को बुला गया और सोफी को बहुत मारते है रोते रोते फिर सोफी ने सब कुछ कनफेस किया उसने कहा कि मैंने जूट कहा था मेरे स्टेप फादर की पार्टी चल रही थी जिसमें मैंने कहा कि वो मेरे रूम में आकर रोज रात मेरे साथ जबर्दस्ती करते हैं इनसे उन्हें बहुत ही हुमिलेट होना पड़ा था सोफी को बहुत पच्टा आता है कि इस तरीके से वो जूट बोली आज रात बेन और सोफी यह दोनों फिर से मिले बेन यहाँ से निकलने का प्लान कर रहा था सोफी उसे कहती है कि शायद यह प्लेस मेरे लिए अच्छा है मैंने जूट कहा था और इसके लिए मैं बहुत ही शर्में दा हूँ बेन कहता है कि जिस तरीके से लोग हमें ठीट करते हैं इस तरीके से कोई भी नहीं कर सकता हमें जल्दी से यहाँ से निकल जाना चाहिए निकसी में सब लोग खेल रहे थे एक लड़का था जो बेन को बहुत ही परिशान कर रहा था वो हर बार उससे मार कर नीचे गिरा देता था बेन ने भी उससे दूर रहने की वार्निंग दी पर वाइनली बेन ने चिट कर उसके प्रावेट में जोर से मारा इस कैम के सारे स्टोरेंट को कहा कया था कि आप इस तरीके से लेटर लिखो जैसे आपके पैरेंट्स आपको लेटर लिख रहे हो यह सब लेटर नॉर्मन को मिलने के बाद सोफी का लेटर हो पड़ता है माब और कोई भी जूट कह सकता है सिर्फ सर्वाइवल के लिए नॉर्मन की जो भी सब तरीके हैं यह हमेशा उसे सही लगते हैं इसमें उसे लगता है कि कुछ भी गलत नहीं हमने मूवी के फस में देखा था कि सब के बैर में ट्रैकर था बेन्स लूली-स ट्रैकर को किस त कई थी बहुत ही चाला किसी उन्होंने अपना पासपोर्ट यहां से निकाल लिया नॉर्मन की आइलन्ड पर बोट थी जो लेकर यह दोनों बहाँ से चले जाते एक बहुत ही अच्छे से होटेल में जो बेन ने अल्रेडी बुक कर लिया था अब अगली सुबाय प्लेन से यह को भी किया इस वच्छे से सब को भुगतना पड़ेगा तीन मन के लिए आप सब को कोई भी ब्रेक नहीं मिलेगा इनके हां के जो होल्स थे इनमें इन दोनों को डाल दिया गया नेक्सिन में हम देखती कि बेन को जो तकलिफ देता था उस लड़के का नाम था डैनी डैनी क पर as a character बात कर रहा था एक्छॉल मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता मैं सिर्फ एक रॉल प्ले कर रहा था वो नॉर्मन से कि तुम भी तो एक रोल ही प्ले कर रहे हौए हो हम सब की तुम प्र युद cya क व्लें आप सब मिलकर डैनी को बहुत मार देय अब नॉर्मन ने बेन से बात की, उसने का तुम्हारी वज़े से सोफी की जो भी प्रोग्रेस हो रही थी, ये भी स्टॉप हो गए, मुझे पहले से तुम्हारे और सोफी के बारे में पता था, पर फिर मुझे देखना था कि तुम क्या करोगे, वो बेन से कहता है नेक्स फ्राइ कैसे इंप्रूव हो सकती हो, बेन जाने वाला है सुनकर सोफी को बहुत बुरा लगा, नेक्स से में देखते है कि लोगन आजरात फिर से टिना के पास आया, उसके साथ इंटिमेट नहीं होना चाहती थी, पो लोगन उसे जबर्दसी करता है, इस बात से वो बहुत ज़्या करने के लिए कहा गया, जैसे कि हम पता है कि बेन को स्विमिंग नहीं आती है, तो सब के पीछे था, सब किनारे पर पहुँच गया, बेन नोटिस करता है कि डैनी पानी में डूप रहा है, उसने लोगन को बताने की कोशिश की, पर लोगन कहता है कि डैनी को खुद स्टगल करना पड़ेगा, बेन ने खुद जाकर डैनी को बचाने की कोशिश की, पर डैनी मर चुका था, लोगन भी डर गया, वो बेन से कहता है कि यह सिर्फ एक एक्सिडन्ट था, हम सब को बताएंगे कि यहां से भागने की कोशिश कर रहा था, इसी वज़ेश उसकी डेथ होगे अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी, तो हमेशा में तुम्हें इस से कैम में रखूंगा, यह बात बहुत ही बड़ा इशू बन गया था, नॉर्मन ने लोगन को अपने पास बुलाया, वो कहता है अब मैं तुम्हें इस कैम में नहीं रख सकता, लोगन कहता है तुम मेरे ब करते हैं रिना ने उसे पूछा और कितनी लड़कियों को तुमने मजबूर किया ये लोग टी-शेट दिलवानी के लिए बाकी लड़किया सामने आई इस सारे मिलकर लोग उनको बहुत मारते हैं बेंट डैनी की डेट से बहुत जादा गुसा हो गया था वो सबसे कहता है यह पर जाकर वो टकराक है वहाँ पर अल्डेडी आग लगी हुई थी निकलने की उसने बहुत कोशिश कि सब लोग उसे देख रहे थे पर उसे बचाने के लिए कोई भी भी नहीं आता उसकी जलकर ही डेथ हो जाती है फाइनली बेंट और सोफिय नॉर्मन के ऑफिस में आये नॉर्मन ने का तुमने आज फ्रूफ कर दिया तुम जैसे बच्चों को कैम की जरुवत है अब हमेशा पैरंस डरते रहेंगे ये कैम कभी भी बन नहीं होगा नॉर्मन के पास गन थी उन्हें मारने वाला था तभी बेंट ने उस पर हमला कर दिया बेंट के बास भी चाको सारी चीजों को बन पढ़ना ही था नॉर्मन जिस होल में सब को डालता था सबने मिलकर उसे उस होल में डाल दिया यहाँ पर जो भी होता है इसके बारे में उन्होंने पुलिस को बता दिया फाइनली सब लोग इस आइलन्ड से निकल गए थे मूवी के लास्ट में बता जा इसके साथ यह मूवी एंड हो जाती है नॉर्मन को जो लगता था कि सब को discipline सिखाना चाहिए लाइफ में टब बनाना सिखाना चाहिए उसका मानना सही था पर तरीके बहुत ज़्यादा गलत थे वह इन बच्चों को हेट करने लग गया था इसकी सजा उसे भूगत नहीं प भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब तक लिए थांक्यों और आप अपने आपका खैल रखिया